आज मैं आप लोगों से सेर करने वालें बहुत ही ऑथेंटिक और ट्रेडिशनल ब्रिकफास्ट की रेसिपी मिलोना रोटी बहुत ही स्वादिश लगती है खाने में साथी आलू की सबची चटपट में कुकर में बनती है और सुखे धनिये की चटनी मतलब क्या गजब का कॉम्बिनेशन है आप ट्राइ कीज़ेगा किसी भी सटर्डे या संडे वीकेंड में आपको मज़ा ही आजाएगा तो यह जो मिलोना रोटी है जारखन की बहुत ही पॉपलर और अथेंटिक ब्रिकफास्ट की रेसिपी है मैंने बचपन में बहुत जादा इसे खाया हुआ है क्योंकि पापा को बहुत जादा पसंदा अक्सर ममी बनाया करती थी इजी है और काफी स्वादिश लगती है खा अब से पहले हम क्या करेंगे ना कि आलू की सबजी बनाएंगे जटपतघ कूकर में बनने वाली आलू की सबजी है और यह पूड़ी पराठे के साथ भी खा सकते हैं तो नॉर्मली मैंने यहापर कूकर में सरसो के साथ यह जीरा तेजपत्ता हीं अच करेंगे उसके बाद हम यहाँ पर आलू एड़ कर देंगे आलू एड़ करते ही हम साथ ही साथ क्या करेंगे हल्दी नमक एड़ कर देंगे और इसे भूनेंगे मतलब आलू को हल्दी नमक के साथ हमें भूनना है दो तिन मिर्च तक के लिए ये जो कूकर वाली आलू की सबची है ना बिना लैसुन प्याज के बनती है इजी है और फटाफट से बनती है अधरक मिर्च लिया है मैंने मैंने एक इंच अधरक का टुगड़ा होगा साथी दो हरी मिर्चे मैंने उसे कूट लिया है कुकर में एड़ कर रही हूँ, साथी एड़ कर रही हूँ, धनिया चीरा का पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, बहुत स्यादा मसाले वगर नहीं डलते हैं, हलके मसाले ही रहते हैं यहाँ पर वापस से मसाले डालने के बाद इसे भून लेंगे अब मैं यहाँ ले रही हूँ दो टमाटर तो मैं यहाँ पर इसे चौपर में कदुकस करूंगी आप चाहे ना तो इसे मिक्सर में भी ग्राइड कर सकते हैं या फिर बारिक बारिक चौप कर सकते हैं लेकिन इस तरह से कदुकस करके आड़ किजेगा या फिर मिक्सर में ग्राइंड करके तो जो इसकी ग्रेवी है ना बहुत ही अच्छी बनती है बारिक काटने से इतने अच्छी ग्रेवी नहीं आती है थीक नहीं होती है तो मैंने इसे चॉप कर लिया है और देखिए हम इसे आड़ कर देंगे आलू में और वापस से भूनेंगे दो-तिन मिट तक के लिए यह जो सबजी है ना आपको हाडली मतलब पांच से आठ मिट लगेंगे बनाने में और दो विसल में ही बनकर के रेडी हो जाती है बहुत लोग यह जो सबजी है ना आलू को छीले वे भी बना पानी अड़ करेंगे कःलोना रोटी के लिए तो मैंने यह एक तब गेहुं का आटा लिया और साहथ यह ले रही रही हूँ है बेसन और आटी की कई तो नहीं पर नहीं दोनों एकवल ही रहती है और एकदम क्रिस्पी रोटी बनती है अब एड़ कर रही हूं नमक साथ ही एड़ करूंगी इसमें मंगरेला जिसे की कलाउंजी भी बोलते हैं या फिर ब्लैक क्यूमिन अब इसमें आधा चोटा चमच आजवाइन तो आजवाइन मंगरेला इसमें इसका स्वाइन बहुत ही अच्छा आता है अब मैं इसमें आड़ करी हूं मोयन के लिए तीन चमच घी घी से ही बहुत अच्छी क्रिस्पी बनती है पहले के लोग तो डालड़ा वगरा भी आड़ करते थे मैंने देखा हुआ है तो आप इसमें तेल मत आड़ कीजेगा घी घी एड़ किजेगा उससे बहुत ही अच्छी बनती है स्वाथ में भी अच्छी लगती है खाने में घी को अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करेंगे और सक्सा आटा गूत करके तयार करेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी आड़ लगा करके तियार कर लिया है, जैसे कि हम निमकी वेगरा के Лिये लगाते हैं, मतलब हमारे यह निमकी भोलते हैं, जैसे कि नमक पारे वेगरा का अटा होता है, वैसे यह और ढख के रख देंगे, इसे पांच मिड़ तक केरीए, इधर दोविusa है सब्जी में, बट हम लोगों को बहुत पसंद आता है तो धनिये को हलका सा रोश कर लिया दो टेबली स्पून के करीब लिया था मैंने और इसमें नमक आड़ करके हम इसे दरदरा सा पिस करके तयार करेंगे फाइन नहीं करना आपको हलका सा दरदरा ही रखना है पल्स मोड में ही हो और इसमें से बहुत अच्छी सौंदी खुस हुआ रही है इसे सर्व कैसे करना है वो मैं बाद में आपको बताऊंगी यह जो धनिये की चटनी है पापा को बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है अब देखें यहां पर जो सबजी है वो भी हम चेक कर लेते हैं इसमें मै पूरियों के साथ भी मैं बहुत बार यह सबजी बनाती हूं या फिर यह मिलोना रोटी के साथ तो एकदम गजब का कॉम्बिनेशन है अब बनाते हैं रोटी यहां पर आटा को बहुत ज्यादा रेश्ट पर नहीं रखना है पांच से साथ मैठ ही मैंने इसे रखा था बहुत ही आराम करना है इसे वी नहीं नहीं पर नहीं रहना है आपको यह चोच भाते तरह हैं क कंल रोटी साथ मिर्ण आना नहीं हुएर और जके साथ जब तक के नहीं बनार जहता है más एकदम हलकी आच पे ही सिखती है फ्लेम को आपको मेडियम या फिर हाई पे नहीं रखना एकदम लो पे रखना है स्टार्टिंग में जब दोनों साइड रोटियां थोड़ी सिख जाएंगी उसके बाद आप थोड़ा फ्लेम को जादा कर सकते हैं जैसे कि मेडियम पे और इस परफेक्ट ब्राउन आया है आपको बिल्कुल भी काला नहीं करना है जलाना नहीं है रोटी को हलके हलके आच पे से के एकदम परफेक्ट लाइट ब्राउन कलर आता है रोटियों में और एक रोटी सिखने में आपको थोड़ा सा टाइम लग जाएगा लेकिन जो रोटी ब खराब नहीं होती और एकदम खसता लगती है खाने में देखिए रोटियों में कितनी अच्छी कलर आई है तो इसे आप निकाल लें और सर्व करें गर्मा गर्म आलू टमाटर की सबची के साथ और धनीय की चटनी के साथ रोटियों को आप किसी जालीदार बरतन में ही रखें निकाल करके ताकि नीचे से बिल्कुल भी सौगी ना हो और देखें यहाँ पर जो धनीया है में इसे रख देंगे और सेंटर में थोड़ा से स्पेस बना देंगे और सेंटर में डालेंगे सर्सो का तेल और फ्राइड हरी मिर्ची के साथ इसे सर्फ करेंगे बहुत ही गज बहुत पसंद है आप लोग भी ट्राइ कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी रेसेपी बाब बाई